आज हमारा टॉपिक इस एक्पेस के वाले से है इन्सेक्स पेस्ट ओफ इंपटर्टेंट्वीरपास मेजर कीज़ा हैं। इन्सेक्स पेस्ट को हम्स्तुड़ी करेंगे और इसके डैमेज़ को देखेंगे हम इंटेग्रेटर्ट मेनेजमेंट की स्क्राइजी हम इस्तिमाल करेंगे हम मुख्लिक क्रेटरल मेक्राइज को इस्तिमाल करते हुए हम कोशिश करते हैं कि इस्तिमाल करना पड़ेंगे हमें आखर में केमिकल इस्तिमाल करना पड़ेंगे इसमें हम वीट राइस उसकी तरह से पॉर्ण या मेज शुगर केन और कॉर्टन की मेजर प्रॉप्स हैं इसके इंसेक्ट पैस्ट और इसका डैमेज हम स्टेडी करेंगे यह नोट्स का की लेंगे आपके लिए तो इसमें ह यह आपके इस्लेवर का पार्ट है बाकी आपके इदे इसकी डेमेज के पार्ट है इसको हम कर ते हैं और दो एक तो ये इसकी quantity यानि इसकी मिदार में कमी का बाइस बन सकते हैं जब इंसेक्ट एक चीज पे फीड करेगा बिसाल के तोर पे हमारे पास दस फीजे हैं जिसके उपर इंसेक्ट फीड करते हैं तो फीड करने के नतीजे में हमारे पास number of product वो कम रहेगी इसकी वज़ा से इसकी quantity हम कह सकते हैं कि कम हो गई है दूसरे नमबर पे एक तीज उसने fully consume नी की इंसेक्ट ने लेकिन कहीं कहीं से खा कर ठोड़ दी है उस तूरत में उसकी quality में तासर होती है काई हुई चीज को या इंसेक्ट अटेक कमोडिटी को कोई भी प्रैफर नहीं करेगा परसन करें करने के लिए तूरेंट की तादाल काफी कम है फिर आप लोगों की ताटल निकलाएगी तरह करने तो ज़्याब अच्छा ना सिर्फ ये quality में लाउस काज करते हैं और quality में लाउस काज करते हैं इंसेक्ट बलके खाने के दुरान अपनी फुराद हासल करने के दुरान ये कुछ पैथोगेंज इंजेक्ट करते हैं जो के हमां फिर क्रॉप्स के अंदर बड़ी डेटली डिजीजीस काज करते हैं इंटीग्रेटिव प्रेस्ट मैनेजमेंट की डिटेयर जासा कि मैंने पेले आपको पताई इसमें लाजिस्टलेटिव कंट्रोल है तानुनी तोर के हम कुछ लाज्स बना सकते हैं कि यह हमारे पास डैमेज की जो हैं डैमेज की जो पोदे हैं वो इस एरिया के बाहर नहीं जा सकते हैं इसके बाद हम कैमिकल इस्तिमाल कर सकते हैं पाईलोजिकल कंट्रोल हम तक्निक इस्तिमाल कर सकते हैं जिसके हम लिविंग आर्गनिजम को लिविंग आर्गनिजम के जरी यही कंट्रोल कर सकते हैं प्रिजिकल मैथड हम इस्तिमाल कर सकते हैं और इसके बाद मै कि यह थे हमारी कोशिट यही होती है कि चैनिकल मैफड सबसे आखर में इस्क्माल किया जा कि यह ओवराल यह जितनी प्रैक्टिस हमने स्टडी की हैं यह माइनर और मेजर इंफेक्ट पैस्ट दोनों को स्टडी करने बड़ी बड़ा इंपोर्टन रॉल क्ले करती है और एक मेजर पैस्ट होता है जो कि बहुत ज्यादा घामिज करता है और माइनर पैस्ट वह होता है जो ठोड़ा ध्वर थाथ पर इंपोर्टन है कि यह इंसेक्त पैस्ट का स्केटर्श हो जाता है बिसाल के रही एक हमारे पास माइजर का पास सेस्टेस रखता था. लेकिन इंवर्मेंटल ऋचेंजिस प्रोज़स की वज़खे हैं जिसकी वज़खे के रहेत हैं। इसक्रहां से बाकी मैठड़्स की हम अगर हम बात करें, जिसमें फिजीकल है, mechanical है cultural है इसमें time बहुत ज्यादा हमारे पास तर्जिव होता है लेकिन जाहर है इसमें भी सच्छे बड़ा advantage भी तो है इसका कि ये eco friendly है environment को बहुत कम damage करता है बलकि अक्सर cases में damage भी नहीं करती है ये पाइलोगिकल control की अगर हम detail ही जाएं तो इसमें predator हैं parastroids है intromophagus organisms हैं तो इसमें advantage यह है कि ये eco friendly है लेकिन disadvantage यह है कि ये बहुत time consuming है इसके establishment के लिए को establish करने के लिए इंट्रोड्यूस करवाने के लिए biological agent एक particular area में जहां के पहले वो मुझूद नहीं है ये एक laborious work है और इसके लिए effort का भी require होती है और जैसे हमने पहले बात की के chemical control किसी भी control में जैसा last method होता है जैसे हम adopt करते हैं क्यों क्योंकि ये mammalian toxicity call करता है और human भी mammals के अंदर चामिल है और बाकी mammals जो कि हम यूज करते हैं जो जो भी हम ही इस्तिमाल करते हैं तो इसितिमेटल ही इपक्क्राइट करते हैं वारा हम खैनि करते हैं थे हमारी पूप कम से कम दमगरें कि अब मेज़े क्रॉफ्स में हम मेटर और माइनिर केस्ट विसक्र करने जा रहे ow तहरे नम्पर पे हमारे पहले पर हमारे वात रही टार्टन का फाइबर हम इस्तमाल करते इफ इन सब्सक्राइशन बस्तों यानि दे describing करते होती जा रही है क्य'll कि इन्सेक्स का अटेक इसे बढ़ता जा रहा है इसे आप इंसेक्स को कंट्रोल करने की हमिएत नादाजा लगा सकते हैं कि फार्मर सिर्फ इंसेक्स कंट्रोल ना करने की वज़ा से कौटन को अबाइट करें मैंने आपको बताया कि आपको पार्ट है आपको बॉदर करने की जुदर में इसके साइंटिस यह इंसेक्ट पेस्ट है जो के कॉटन के लीज़ करता है टेकनिकल में इसका ओक्सी कैरिनेस लेटर्स है फैमिली के अगर हम बात करें तो लेगेटी इसकी फैमिली है और आरडर की बात करें तो हमिट्टिस आपको अब आएंडिटिस्केशन में अगर हम आएं तो इसके एक लार्जी प्यूपी और चारो फार्म की इडेंटिफिकेशन चामिल हो सकती है लेकिन सिर्फ मैंने एडल्ड की इडेंटिफिकेशन आपके लेटर्स का हिस्था रखती है और प्रेस्टिकल नोट्बुक्स में आप लोग जो इंसेक्ट जो हम यहां पढ़ेंगे उसकी डायाग्राम यानि उसकी पि हम देखेंगे अडर्स की हम पिक्टर देखेंगे बाकी पागिस की सरफ हम नहीं जाएंगे जुक्ति हम बात करें तो 4-5 मिलिमेटर साइज होगा इसके डार्क ब्राउं से लेकर रेडिश ब्राउं पसका कलर वे लिए कर सकता है और इसी तरहां से अगर हम इसके विक्स की बात करें तो ट्रास्परेंट विल्क हांगे और निम्छ स्टेज है जो एक हुटि स्टेज है यो की फुली ड्रड फुली ड्रेट हम इसको नहीं कह सकते इप्ली स्टेज में दियुक क्विल्क भी प्याहिशि biology स्टीड क्यरेंड लेटर यूइन की चॉस नेम है और ये आपको इसकी डायग्राम यहां नज़रा रही है ये इसका एब्डोमन है ये जो ब्लैक कलर का आपको नज़रा रहा है और जैसा कि हमने पढ़ा के ट्रांस्पेरेंट विंग्स होते हैं ये इसकी विंग्ट बाउंडरी आपको नजर आ रही है ये बिल्कुल ट्रांस्पेरेंट इसके विंग्स होते हैं और डाइग्राम आप आपको अब लियर है कि इस तरहां से ये क्रॉप को डैमिज करते हैं तो निक्स और एडल्ट बीसी भी यह है डस्की कार्टन बग इस्टी शॉर्ट फार्म इस्टमाल की गई है यह सक्टिंड इंसेक्ट पैस्ट पी कैटागरी में आते हैं वह इंसेक्ट पैस्ट जो के रस चूषते हैं स्टीडो है अजाने नियुक्त को और डी सिप्धियर को करते रस ज्यादा स्टीड का सक करते हैं तो इसकी वज़़ा से सीड़ की वो शैप मेंटेइन तो जब हम क्रॉप यानि कॉटन क्रॉप के सीड से उसकी लेंट उसकी रूई अलग कर रहे होते हैं तो इस प्रॉसेस में अगर लेंट के ऊपर ये ड़क्ति कॉटन बाद मौजूद होंगे तो ये क्रश हो जाते हैं तरश होने की वज़ा से रूई के ऊपर फिर ब्लैक कलर के धबे पड़ जाते हैं जिसकी वज़ा से उसकी मार्किट वैल्यू मुतासर होती है ये ड़क्ती काटन बॉक्ता डैमिज हमने स्टडी किया है कि देखेंगे आर्डर चामिली अगर स्क्राइब करेंगे और उसके बाद हम एडल्ट की सिर्फ अधिकेशन कामिल है और उसका डैमिज उसकी इसक्स का डैमिज है कि पार्टन गेसर ये भी स्टडिंग क्टेशने वाला कीड़ और इसके अंदर भी जहार स्टाइलेट में आपार्ट में वाले कीड़ें किसका माउट पार्ट स्पेच्लाइज होता है रस्त्यूशने के लिए और तो स्टाइलेट हम कहते हैं टेक्निकल नम नेम की अगर हम बात करें तो अंग्रेस का इसका टेक्निकल नेम है फैमली इसकी सिटालिडी है और आर्डर इसका हो मॉप्टी रहा है आइडेंटिफिकेशन तो जैल्विश गरीन से लेकर पैरेट कलर के इसके अडल्ड होते हैं और निम्स का भी यही कलर होता है और सरदियों के मोटर में एडेल्ड का कलर चेंज होके और रैडिश ब्राउन की तरफ शिप्ट हो जाता है और इसमें डार्परपल आईग इसकी मौजूद होगी निम्स जैसा के मैंने पहले पताया कि इन में प्यूर फार्म होती है और देखने में बिलकुल यह अटांती होँगे और बस इसमें मौजूद होंगे यह जैसार की डाइग्राम आपको नजहुरा रहे है यह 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 बैश ere मौजूद है इसमें बिल्स मौजूद मौजूद मौईए में अगर हम देखें तो यह जो मैं आपको फाइलाइट करके दिखा रहा हूं यह बाउंडरी है विंग्स की सारे विंग्स पर मौज़ है इसको उर्दी में चुस्त तेला कहते हैं क्योंकि यह चुस होता है बड़ी जल्दी खलाई करता है एक जगह से बीटी जगह पॉर्टन जेशर्ड एम्रेश का बिगुटियला इसकी भी डायग्राम आपने नेक्टे हाई डायग्राम निकाल के एक ही मर्दबह और इसके जो प्रिंट आपने कलर्ड प्रिंट लेकर नो और अगर हम इसको अठे तरीके से कंट्रोल कर लें तो बाइस से लेकर यानि 53-50 परसेंट यह हम इसकी जीट को इन्हेंस कर सकते हैं ना सिर्फ ये स्टाइलेट के जरीए सटिंग करता है तैप की बलके इसके साथ साथ टॉक्सिक मेटीरियल इंजेक्ट कर देता है जो कि प्लान के लिए और खतरनाफ होता है इस सेंस में के उस टॉक्सिक मेटीरियल की वज़ा से लीफ कर्ल हो जाते हैं पीले हो जाते हैं और अल्टीमेटली वो गिर जाते हैं लीफ बहुत स्यादा इंफेस्टेशन अगर इसकी देखी जाए तो थैर्टी फाइफ पर्सन ये रही को लुक्सान को जाता है और जब कि वज़ा से प्लांट की बिकर प्लांट की टाकत मुतासर होगी तो अल्टीमेटली इसकी यानि फ्रूट रिटेनिंग और फ्रूट अप्टेनिंग अबेलेटी मुतासर होगी वाइफ लाइफ बहुत ज्यादा डाइमेज का आज कर रही है इन दिनों बड़ा इश्यू बन रहा है कि वाइज कि यानि कॉटन के उफर इन वेर्स में 2019, 2020, 2017 बड़ा इश्यू रहा है वाइफ लाइफ का टेकनिकल नेम की अगर हम बात करें तो बेमिशिया टैबर सी इसका टेकनिकल नेम है फैमली इसकी लैरो टाइडी है और आज़र इसका होमोफिरा है इसके इमेट्यूर स्टेजेश के हैं वो पीले रंग से लेकर ब्राइट जैलो कलर हो सकता है और इसके उपर वैक्स मेटिरियल पौडरी सा मेटिरियल आपको नज़र आएगा इसकी बॉडि पे विदियों और इसके वींग्स के हों है पूरी बाड़ी के उपर मेटीरियल मुझूद होगा जिसको रेक्सी मेटीरियल हम कहेंगे पाउडर की शकल का मेटीरियल इसका मुझूद होगा ये इसकी आइडेंटिटिटिकेशन इसका है अब हम भाज कर लेते हैं इसके डैमेज की निंफ और एडायट दोनों इसका डैमेज क्राश करते हैं जाए ना किरफ डैमेज क्राश करते हैं बलके मुझुद डिजीजी खेलाने में भी यह एहम रोल प्ले करते हैं क्योंकि यह भी सकिंग पैस्ट है सकिंग इंसेक्ट पैस्ट है तो यह स्टाइलेट इस्टमाल करेगा इंजेक्ट करने के लिए प्लांट के अंदर तो दोनों करहां से यह लॉग सासर कर सकते हैं डिरेक्ट लॉग कि सहां से प्लांट की विगर मतासर होगी प्लांट की सेहत मतासर होगी और इस चरह से जब सब्स्राइब सब्सक्राइब, सख करेंगे को फ् L beschäftसेफ मतासर होगे और इन्डारीक्त लोस इस तरह इन्डारैट्ट लोस इस तरह से है खर करते हैं व्लक्त अच्छा मीथा होता है और जब ये शूगरी मिटार्यल अपनी खुरात ले लेते हैं और इसका प्रॉसिक कर ले तो वेस्ट प्रॉड़क जो भार्ड करते हैं इस میں भी शूगज़ के कंटेंट कहीं लच मौजूद होते हैं थी किनट क्यूंकर इस में मौजूद धयर की होते हैं पॉन की लगोव को यह पेसेलीटेट करेगा तो उसके ऊपर वंग्ष की एक टाइप कि है जिसको हमस्टी मोर्ड के ते हैं वो इसके जो होना उस्ट हो जातीज साज्थ जब फंग्षब इक पॉत आपको तो हो जाती और इसकी वजह से प्लांट की फोटो संथेटिक एक्टिविटी मुटास्ट रेगी किसी भी इंसेक्ट पैस्ट को मतबादल फोदा चाहिए होता ग्रोव करने के लिए अगर मैं बात करूं कार्टन की तो कार्टन के उपर वाइप लाई आती है लेकिन वाइप लाई को सक्केस्फुल ब्रोष के लिए जब वाइप जब कार्टन का सीजन नहीं होगा तो उस सूरत में वाइप लाई को एक ऐसा प्लांट चाहिए होता है ऐसा पोड़ा चाहिए होता है जिसके उपर वो सर्वाइव करें अब आपको यह बात पता चलती कि नोड़ा निपुए हैं जबें सबस्क्राइब के जादा बढ़ जैते हैं उन्सक्याइद आ है इसके जिएक जिकिया हम हम ह सब्सकर्थ Singapore सोब्सक्राइब करने मभर्ण पर जैन्आ जार्थर संग्यूय वाइप लो justement किvelopुष यो कि अब आगर मैं कि यह और दरह जो कि आल्टर्मेट होस यानि मतबादल मेजबान के तोर पे काम करती है, जो कि कॉटन की गैर मजूद्धी में या किसी भी दूसरे पोद्धे की गैर मजूद्धी में इसको शेल्टर करती है और कूड पराहम करती है इसका डैमिट बहुत ज्यादा है और तक्रीब तक्रीबर 111 किसम के प्लांट वायर से यह है जो कि इसकी वज़ा से ट्रांस्पेट होते हैं इसकी सब्सक्राइब करते हैं इसका डैमिट ना वाइट लाइक है आज हम सिर्फ परकूर्टं के इस एक प पर टैक्ट करता है इस डिर्फस को इन गी इसका साइंटिविक नेम है अगर हम बात करें तो फायर होग को रीडी इसकी तैमिली है तो और आड़र की हम बात करें को है मिफ्टी रहा इसका आड़र है कि आपको डियाग्राम नजर आ रही है अब क्लेक्शन वाले नोट में हमने काफी दफ़ा ये स्टडी किया कि इंसेक्ट को पिन कहां करते हैं तो रेड़ काटन बाग ट्रू बग है और हमने वहां पढ़ा था के टू बग को हम स्कूट एलम के अंदर पिन करते हैं प्राइंगल शेक्ट के ये स्कूट एलम है जिसके अंदर हमने पिन इंसर्ट की गई की हुए है इंडिकेशन डियाग्राम आपको नज़र आ रही है नाजुक इसके एडल्ट होंगे और है इंडों का रंग अगर हम गहना कर लेंत उस अमें ये हमेंशा हो रहे ना यह कम्मरद रहें और ना ही इंटो को सही रेप्रिजेंट कर रहा है तो इसको हम कहेंगे ब्रिक रेड कलर अच्छा ये ये जो इसका ब्रिक रेड कलर में शो हो रहा है ये इसका विंग रेप्रिजेंट कर रहा है और यहां से विंग ये खतम नहीं होता ये आखर तक ये ब्लैड कलर का भी ये विंग वाला पॉर्शन ही है टोटल अब्डॉमन यहां आपको क्लियरली नजर नहीं आरी अब्डॉमन पे इसकी पटियां होती हैं जो के वाज़े पटियां होती है और बहुत अफ़ा रैडिश कलर भी इसकी रैडिश ब्लैक कलर इसका अब्डॉमन शो कर रहा होता है हुँ हिए अब कि आप पॉर्टं प्रिप्स की हम बाग कर लेंगे नेक्स इन शेक प्रफ्स नेंट है ट्रीप इसका वाज़ें है इसका नाप्किर्ष नेम है कि ये तैयागराम है यह इसिक बगोब आ इस विंगस में एक बख़ों के लिया बीब नाज़ुत वहती हैं और तक व कि बॉडी के उपर एडल्स के उपर भी मौजूद होगे prove इस बने पड़े सब्सक्री इस सखहुंद समय इस कि इतअип Nat diva उपर हेर मौजूद होंगे और इसके जीफ के उपर भी हेर मौजूद होंगे इसके इडेंटिपिकेशन के हमाले से हैं एमिज हम देख लेते हैं किस तहां से इस डैमिज काथ करते हैं पत्रों के उपर फीड करते हैं बड्स के उपर फीड करते हैं बड़ के उपर जब फीड करेंगे तो निकलने वाले लीव जो है वो सही चेप में नहीं होंगे बलकि डी फॉर्म्ड लीव हमें परवाइद कि हो जाएंगे ही कॉर्म्ड लीव हमें मिलेंगे और इसी तरह से यह सीडलिंग पे ज्यादा टैक होता है प्लिक्ट का किसी भी क्रॉप के छोटे पोड़े को जिसको हम पनीरी भी कहते हैं उर्दुमें हमें किसी भी इंसेक्ट पैस्ट की स्टेज़ ही पता होने चाहिए कि किस स्टेज़ में वो ग्रॉप को डैमिट कास कता है रिक्स की सुरत में हमें स्टेज़ वासे करके बताई गई है यह सीडलिंग पे ज्यादा अटैक करता है जून बिलाई के अंदर जब बार्चे होती है तो सीजन एक तरहां से खंडा हो जाता है वैसे तो दर्मियों का मौसम होता है लेकिन बारच होने की वाज़ा से मौसम खंडा हो जाता है जो के बहुत ज्यादा फेवर करता है इसके अपैस्ट डैमेज हम इस तरह से इडेंटिफाई कर सकते हैं कि लीव के ऊपर सिल्वरी अपेरेंस हमें नदर आएगी और सिल्वरी अपेरेंस के साथ साथ सेकेंड इसकी देंटिफिटेशन में यह है कि कप शेफ के लीव हो जाएंगे सकिंग की वज़ाए से सेल्टैप सकिंग के में इसके लीव की यह हालत होगी मॉटन एफर्ड पर हम बात कर लेते हैं एफर्ड गोशीपाई या गोशीपी भी इसको पड़ते हैं इसका साइंस्टिक नेम है एफ़ी डाइबी इसकी फैमली है और होम उप्तिरा इसका आर्डर है इसमें यह इसमें चोटे नजर आ रहे हैं और यह आपको जो बड़े नजर आ रहे हैं और इसी के अंदर यह एडल्ट जो आपको नजर आ रहा है इसके विंग्स भी आपको नजर आ रहे हैं। इसके विंग्स है एडल्स की सुरत में। और इसका कलर केंज है। एफड में बहुत ज्यादा कलरेशन है। कलर रेंज इसकी फोस्ट प्लांट के हवाले से वेरी करती रहती है। केंज होती रहती है। मिसाल के तोर पे वीड के ऊपर जो है वो गहरे सबस रंग का एफड़ आपको नजर आएगा। और इसी तरह से स्टूड़न्ट अभी एड़ हो रहे हैं। टाइम से आप एड़ हुआ पर प्लास में बना लेक्टर का वाइदा नहीं होगा। अक का अगर फोदा आप लोगों ने देखा हो तो अक के ऊपर आपको येलो कलर के एफड़ नजर आएंगे। एफड़ की बहुत ज्यादा स्टीचीज हैं। क्योंकि अब हम काटन एफड़ की बात कर रहे हैं। तो उसका यही कलर होगा जो आपको डाइग्राम में नजर आ रहा है। पीले रंग का और एडल्ट इसका विंग्ड एडल्ट गहरे रंग का गहरे प्लाइड कलर का इडेंटिकेशन हम देख लेते हैं। हाँ यही वही कीज्ड इसकी कीजिए जो हम पहले those too can कि खके इसका साइज और से कलर में बहुत ज्यादा वेरीशन है ना सिर्व साइज और कलर में बल्कい इसके मार्कोलोजीकल में होती Holy-kart क於 कि अअधिति से लिए कि जड़ियोंके उपर मौझूड मौजूद है मार्कॉलोजी की sir 1999 कि इसके इसने मार्कॉलोजीटल स्बस्ट KALP तर इसम लिए चरण शेल एनार्ग EEP कारो और ँड़िए तो उसी से यह मार्कॉलोजिकल फॉर्म निकली है या तो विंड होंगे और या फिर विंड लेस होगे ज्यादा तर एफ़र्ड विंड लेस होते ही और कुछ जो है वो विंड रखते हैं और इसका तर्फ वेरी करता है यहां इस टर्म इस्तमाल की जा अलेट कहते हैं विंड तो निम्स कुछे इमेच्वर फार्म है आप तक तो हम काफी दफार रेपीट कर चुके इस बात को और निम्स के ऊपर विंड मुजूद नहीं होते हैं और इसके उपर वेक्सी मेटीरियल मौजूद होगा अब यह जो वेक्सी मेटीरियल एफड के उपर मौजूद है यह बहुत कम होता है अगर हम इसका मौाजना करें वाइट प्लाई के उपर वाइट प्लाई के उपर वेक्सी मेटीरियल काफी स्यादा होता है इसके अगर ह हमसे डैमिज की हम बात कर लेते हैं यहां एरिया हम हाइलाइट कर लेते हैं कर देट कमेरे कर रुद कर दूद के लिए एक अच्छा मेजर इंसेक्ट स्टेस्ट में ये शामिश होता है क्योंकि बहुत ज्यादा डैमेज करता है ना सिर्फ सटिंग के जरीए बलके सूटी मौल्ड भी इसके उपर ग्रोव की हुई होती है ये भी ज्यादा इंट्रेशन सीर्लिंग स्टेज़ पर तास करेंगा ज्यादा हमला जिसकी वज़ाए से क्रिंक्लिंग ओफ लीव्स मौजूद होगी और पत्ते गिरेंगे और इसी तरह से करें रिस्टंटिंग क्याते हैं कि रोध कम हो जाना कि अगा कि अगा कि अगा कि 25 से कम अगर एक लीव मौजूद हो काटन के उपर तो यह इतना ज्यादा डैमाई नहीं करते हैं लेकिन अगर इसकी सादाद पचास से बढ़ती है तो यह कि बाल साइज जो काटन के बाल होते हैं जिसके अंदर सीड और रूई मौजूद होती है सीड और लेंट मौजूद होती है उसका साइज रिड्यूस करते हैं और इसी तरह से कि इसी बॉल को गिराने का भी सबब बनते हैं बॉल गिर गया तो जी हमारी आतो मैंटिकली मतासर होगी कि स्प्रीन चॉर्ट के लिए याज दियार स्केटर चरले तो नेक्स प्लास में हम इसी इस एक्पैसोर को पार्खन आज इंशाला मुकमर कर लेंगे कि इमेल की तरफ से जी आर का से लिए प्रक्ते सरे की ओए यह किसी आख वी इंटर चर्जेंगे प्रक्तिक तो प्रक्तिक प्रक्तिक एंगे झाल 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 झाल